नमस्कार आप मुझे सुन पा रहे हैं भारतिय बस्ती यूट्यूब चैनल पे मिली जानकारी के नुसार उत्तर प्रदेश इस्थित बस्ती में कुरोना वाइरस के साथ नए मामले सामने आए हैं नए मामलों के पुष्टी डाक्टर फख्रयार हुसेन निकी मिली जानकारी के नुसार या मामले मुंबई से आये हुए प्रवासियों से जुड़े हुए हैं ये सभी लोग हरया में कौरिंटीन किये गए हैं डियम बस्ती आशुतोस निरंजन ने शुक्रवार को जानकारी दी थी कि जिले में 10 केस पॉजिटिव थे एक मई तक 2169 सेंपल के रिजल्ट आ गए थे वहीं 1795 सेंपल के परड़ाम का इंतजार था साथ नए मामले आने के बाद जिले में जहां कुल मामले एक्तिस हो गए हैं जिसमें से 17 केस एक्टिव हैं 13 लोग डिस्चार्ज किये जा चुके हैं और एक की मौध हो चुकी है इससे पहले शुक्रवार को बस्ती के हरया में एक शक्स कोरोना पॉजिटिव पाया गया था मिली जानकारी के अनुसार मुंबई से लोट रहा संतकभी नगर निवाशी सक्स हरया में कौरेंटीन था 28 अप्रेल को सावित्री देविस मारक इंटर कॉलेज हरया में कौरेंटीन किये गए सक्स के स्वैब सैंपल बी आरडी मेडिकल कॉलेज भेजे गये थे जहां वहां जाच में पॉजिटिव पाये गया गुरुवार देर रात आय रिपोर्ट में इस बात की जानकारी सामने आई कि 20 वर्षिये संतकभी नगर निवासी युव कोरोना पॉजिटिव पाया गया जानकारी की अनुसार या शक्त संतकभी नगर जिले के ककरहवा थाना दुधारा विकास खंड समिरियावा का निवासी है इसके साथ ही युवक को मुंडरवा CSC भेजने की कारवाई शुरू कर दी गई थी बाकी कुरोना मदेलों का इलाज चल रहा है